नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ASHOK ETUTOR YouTube channel में। दोस्तों मेरा नाम अशोक सैनी है और आज के इस वीडियो में हम आपके लिए फिर से एक और ब्रिज सर्किट की वीडियो लेक्चर लेकर आए हैं। इससे पहली वाली वीडियो में हमने समझा था व्हीटस्टोन ब्रिज क्या होता है और उसकी Working कंस्ट्रक्शन किस तरीके से होती है, प्लस उसका derivation हम किस तरीके से निकालते हैं, ये हमने सीखा था इससे पहले वाली वीडियो में। और व्हीटस्टोन ब्रिज के माध्यम से हम आपको फिर से बता दें कि व्हीटस्टोन ब्रिज द्वारा किसी भी अननोन रेजिस्टेंस की वैल्यू को फाइंड आउट किया जाता है। वेरी लो वैल्यू के अननोन रेजिस्टेंस को भी हम व्हीटस्टोन ब्रिज के माध्यम से कैलकुलेट कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में समझने जा रहे हैं कि Maxwell induction Maxwell inductance capacitance bridge जो कि Maxwell ने डिजाइन किया है, और इस ब्रिज सर्किट के माध्यम से हम किसी भी अननोन Inductance और अननोन Capacitance की वैल्यू का मेजरमेंट कर सकते हैं, या यूं कहें कि किसी भी unknown inductance and unknown capacitance को फाइंड आउट कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं by using of Maxwell inductance capacitance bridge. वैसे Maxwell के जो ब्रिज हैं, सर्किट हैं, वो दो सर्किट टाइप होते हैं, Maxwell inductance bridge circuit and Maxwell capacitance bridge circuit. लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं Maxwell inductance capacitance bridge circuit diagram. तो चलिए समझ लेते हैं आज की इस वीडियो में। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से फिर से आप एक रिक्वेस्ट करेंगे, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और आपने अभी तक हमारा Ashok ETutor YouTube channel subscribe नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद आपको दिखेगा बेल आइकन, उसको प्रेस कर दें। इसका बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि जब भी हम इस चैनल पर नई वीडियो पब्लिश करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की यह वीडियो जिसमें हम समझने जा रहे हैं Maxwell inductance capacitance bridge का सर्किट डायग्राम, इसकी कंस्ट्रक्शन, प्लस किस तरीके से Inductance एंड Capacitance की वैल्यू फाइंड आउट की जाती है। तो यहाँ पे देखें ये सर्किट डायग्राम है, इसमें चार आर्म्स रहती है। कोई ब्रिज सर्किट हो उसमें चार आर्म्स रहती हैं, चार आर्म्स का कॉम्बिनेशन रहता है आपका ब्रिज सर्किट। और बीच में आपका लगा दिया जाता है गैल्वेनोमीटर, जिसको हम डिटेक्टर बोलते हैं, जो कि नल डिफ्लेक्शंस का काम करता है, यानी कि ब्रिज को बैलेंस हम करते हैं तब इस गैल्वेनोमीटर की हेल्प ली जाती है। कैसे ली जाती है कि जैसे मान लो इस सर्किट डायग्राम इसमें हम इसको देखें, इसमें हमने सोर्स दे दिया, सोर्स आपने मतलब कि कोई भी पावर सोर्स दे दिया इसको एक्टिवेट करने के लिए। इसके बाद दो रेजिस्टेंस है, R one, R two and R three, R four. लेकिन ये है Maxwell का, जिसमें हम मेजर कर रहे हैं Inductance का, इसलिए आर वन का मान लेते हैं कोई Inductance एल वन है जिसको हम फाइंड आउट करना है, प्लस are four जो ब्रांच है उसमें हम Capacitance यहाँ पे लगा दिया सी फोर, उसको भी हमको क्या करना है, मेजर करना है। यहाँ पे ये वेरिएबल कैपेसिटर हम यहाँ पे दिखाया है, वेरिएबल रेजिस्टेंस भी हो सकता है, तो हम इसको यहाँ थोड़ा शो कर दें कि वेरिएबल Capacitance है, मतलब इसकी वैल्यू चेंज हम कर सकते हैं यदि रिक्वायरमेंट होगी तो, ठीक है। तो ये दोनों वेरिएबल रेजिस्टेंस एंड Capacitance है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जिस रेजिस्टेंस या Capacitance या Inductance की वैल्यू फाइंड आउट करना हो उसको अननोन रहता है, इसके अदर वाले हमको नोन रहते हैं और एक वेरिएबल रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि एल वन निकालना है तो यहाँ पे आर वन हमको नोन रहेगा, आर थ्री नोन रहेगा, are to known रहेगा, आर फोर रहेगा, नोन रहेगा। नोन की जगह ये वेरिएबल रहेगा। वेरिएबल मीन्स इसको वैल्यू को कम ज़्यादा करके प्रीसेट करते हैं डिफ्लेक्शन देखने के लिए। इसी प्रकार से भी वेरिएबल रहेगा, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए सप्लाई दी हमने तो यहाँ पे करंट आपकी दो ब्रांच में डिस्ट्रीब्यूट होगी, I one and I two जाएगी, I one I to जाएगी, इसके बाद वही करंट यहाँ जाएगी, लेकिन कुछ करंट आपकी गैल्वेनोमीटर में भी जाएगी या यूं का इधर से जाएगी, मतलब एक डायरेक्शन मान के चलते हैं ये डायरेक्शन करंट इधर से जाएगी। अब कुछ करंट फ्लो होगी, वही करंट यहाँ से निकलेगी, फिर ये आपकी इस ब्रांच में जाएगी और Capacitance में आई सी करंट जाएगी, वेरिएबल रेजिस्टेंस में I R current जाएगी, वापस यह करंट आपकी जो करंट है वो करंट बन जाएगी, जैसे कि आई टू, ठीक है। ऊपर से I one जा रही तो I one आपकी बन जाएगी। अब I one कैसे बनेगी ये आपको देखना होगा थोड़ा सा। जैसे मान लीजिए यहाँ पे करंट I one गई, I one B point पे दो भागों में डिवाइड होगी। मान लीजिए I three यहाँ पे डिवाइड हो रही है, प्लस यहाँ पे आई फाइव हो रही है, हमने कल भी देखा था। लेकिन यह आई फाइव करंट इसमें फ्लो होगी तो इसमें कुछ डिफ्लेक्शन आए, कुछ रीडिंग आई, कुछ डिस्प्ले शो करेगा गैल्वेनोमीटर या डिटेक्टर। अब जो इसमें करंट आ रही है या इसमें डिफ्लेक्शन आ रहा है, डिस्प्ले को शो कर रहा है, उसको बैलेंस करने के लिए वेरिएबल रेजिस्टेंस को कम ज़्यादा करते हैं और उतना करते हैं ताकि इसमें कोई करंट फ्लो न हो उस ब्रांच में। तो जब इसमें कोई करंट फ्लो नहीं होगी गैल्वेनोमीटर में तो ये शो करेगा यहाँ पे जीरो डिफ्लेक्शंस। उस केस में इसमें आई फाइव की वैल्यू जीरो हो जाती है। जब आई फाइव की वैल्यू जीरो हो जाएगी तो I one current है वही I three के रूप में बहेगी, यानी कि I three बराबर हमारी हो जाती है I one, तो वही I one यहाँ आ गई। सेम केस वही यहाँ पे होता है, सारी करंट घूम के फाइनली आपकी आई टू जाती है। तो I one बरा आई बराबर है I one plus I two, तो वही I one plus I two बराबर I current, तो हमारी जो करंट यहाँ से फ्लो हुई वही करंट हमारी वापस आ जाती है। साथ में देखें चारों ब्रांचों के करस्पॉन्डेंस जो वोल्टेज ड्रॉप है या पोटेंशियल डिफरेंस है, आर वन फर्स्ट ब्रांच के करस्पॉन्डेंस ई वन, इसके करस्पॉन्डेंस सेकंड वाली E two, E three and E four हमारे रेजिस्टेंस। तो हमको कैसे करना है Maxwell इंडक्शन कंडीशन, Maxwell जो ब्रिज इसके माध्यम से हम कैसे फाइंड आउट करना है, तो हमें हमेशा लेकर चलना है बैलेंस कंडीशंस। तो उससे पहले हम देखें इसमें हम आपको थोड़ा सा एग्जाम लिखोगे तो पहले लिखोगे Maxwell induction capacitance bridge के द्वारा आ, किसी भी अननोन रेजिस्टेंस और अननोन Capacitance की वैल्यू फाइंड आउट की जाती है। प्लस यह व्हीटस्टोन ब्रिज का ही मॉडिफाई वर्जन है, मॉडिफाई रूफ है। और इसमें करने के लिए सबसे पहले हमको दिखाएंगे यहाँ पे लेट्स मानना पड़ेगी, अज्यूम करना पड़ेगी L one equal to unknown inductance है जिसको हमको क्या करना है, मेजर करना है, plus R one effective resistance of L one inductance plus R two R three R four, R two R three R four हमारे क्या है नोन, मतलब कि हमको पता है नॉन इंडक्टिव रेजिस्टेंस है, plus C four variable capacitance है जो कि क्या है नोन है, सॉरी अननोन है, इसको फाइंड आउट करना है। ये हो गया।
अब आपको यहाँ पे क्या करना है, बैलेंस कंडीशन लगाना है, एट बैलेंस कंडीशंस। तो उसके लिए मैं थोड़ा सा बोर्ड क्लीन कर लेता हूँ। बैलेंस कंडीशन हम जानते हैं कि क्या होता है, जैसे हमने कल देखा था Z one Z four equal to था जेड टू जेड थ्री या R one into R four equal to था are to are three. तो हमको यहाँ पे लिखाना पड़ेगा, जब हमारा ब्रिज बैलेंस हो जाएगा तो हम लिख सकते हैं at balance conditions, V A L N C E D balance conditions में आपको क्या हो जाएगा वो आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। तो बैलेंस कंडीशंस में हम जानते हैं कि Z one into Z four equal to होता है जेड टू जेड थ्री। एक बार फिर समझ लेते हैं Z one Z two Z three Z four क्या है। तो ये क्या है, ये इम्पीडेंस है। ब्रांच फर्स्ट फर्स्ट जो है उसका इम्पीडेंस जेड वन, टू का जेड टू, थ्री का Z three and Z four. Z क्यों दिखाया है, जेड इसलिए दिखाया है कि उस ब्रांच में चाहे आपका रेजिस्टेंस लगा हो, Inductance लगा हो, Capacitance लगा हो, ये सभी का कॉम्बिनेशंस कहलाएगा आपका जेड, जिसको हम बोलेंगे इम्पीडेंस। क्लियर, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे Z one Z four and Z two Z three की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं इस ब्रिज सर्किट से, और उनकी वैल्यू फाइंड आउट करके इसमें हम पुट करेंगे तो हमारी वैल्यू फाइनली आ जाएगी। तो हम सबसे पहले निकाल लेते हैं जेड वन की वैल्यू क्या होगी। तो चूंकि जेड वन जेड वन यानी कि इस ब्रिज सर्किट जो है उसकी आर्म फर्स्ट या फर्स्ट ब्रांच में जितने भी आपके आर्म में कनेक्टेड हैं रेजिस्टेंस Capacitance ये सबको जोड़ो, सीरीज सीरीज पैरेलल पैरेलल। तो R one and L one series में कनेक्ट है तो हम जोड़ देते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, R one plus L one है। अब एल वन को डायरेक्ट नहीं जोड़ेंगे, जब भी एल आ जाएगा मतलब Inductance आ जाएगा तो वहाँ पे जे ओमेगा साथ में लगाना पड़ेगा, इमेजिनरी पार्ट बन जाता है, तो जे ओमेगा एल वन, ठीक है। इसके बाद हमको निकालना है जेड फोर की वैल्यू। आप सीरीज में तो साथ में जोड़ा जाता है, यहाँ पे ये पैरेलल लगे हैं C four and R four, parallel solve कैसे करते हैं, पैरेलल सॉल्व करते हैं कि जितने भी रेजिस्टेंस है पैरेलल उनका एक दूसरे का शॉर्टकट है, दोनों को मल्टीप्लाई अपन दोनों का सम, तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो जे ओमेगा सी फोर लिखना पड़ेगी, जे ओमेगा लगाना पड़ेगी, Capacitance एंड Inductance साथ में जे ओमेगा इमेजिनरी पार्ट लगाना पड़ता है, प्योर रेजिस्टेंस तो डायरेक्ट लिख लेते हैं। तो दोनों को मल्टीप्लाई अपन दोनों का सम, तो दोनों मल्टीप्लाई मतलब सी फोर का मल्टीप्लाई नहीं, जे ओमेगा सी का मल्टीप्लाई, तो जे ओमेगा सी अब Capacitance है, Inductance तो डायरेक्ट लिख लेते हैं, Capacitance को लिखते हैं वन अपॉन करके, तो one upon j omega C four into R four, ठीक है, अपॉन दोनों का सम, तो one upon j omega C four into sorry plus R four, क्या हुआ, दोनों का मल्टीप्लाई अपन दोनों का sum, C resistance capacitance resistance का multiply upon capacitance plus resistance, तो इसको थोड़ा सॉल्व कर लेंगे तो फाइनल क्या आ जाएगा आपका, ये जाएगा, आप देखें यहाँ पे एल सी एम लेंगे और ये आपका J omega C four J omega C four वाली टर्म कट जाएगी, तो ऊपर बचेगा आपका आर फोर अपॉन ये बचेगा one plus J omega C four R four, ठीक है। ये हमारा जा रहा है जेड फोर की वैल्यू, जेड वन की वैल्यू आ गई। जेड टू जेड थ्री क्या है, जेड टू बराबर are to रहेगा, जेड थ्री बराबर रहेगा आर थ्री, तो डायरेक्ट रख सकते हैं इन वैल्यूज को। तो फाइनली हमारा क्या जाएगा यहाँ पे आप देखें, फाइनली ये आपका जाएगा यहाँ पे Z one Z four. Z one की वैल्यू क्या है आपकी R one plus J omega L one into Z four की वैल्यू क्या है R four R four upon one plus J omega C four R four, ठीक है, इक्वल टू आपका क्या रहेगा Z two Z three R two R three, तो ये आपका हो जाएगा are to are three, ठीक है। इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, थोड़ा सा सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, या मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा R one R four R one R four इसका हो गया अपॉन ये पूरा नीचे आएगा, इसको मल्टीप्लाई उधर कर देंगे, प्लस ये क्या हो जाएगा फिर आपका J omega L one R four equal to इसका इस पूरे मल्टीप्लाई हुआ तो ये जाएगा R two R three plus J omega C four R two R three and R four. एक बार देख लें, आर वन का मल्टीप्लाई किया ऊपर वाले टर्म में तो R one R four plus J omega L one R four, ठीक है, ये पूरा अपॉन में आएगा तो इस पूरे का मल्टीप्लाई हुआ are to are three one में होगा plus R two R three का इस पूरे में होगा J omega C four R four या R two R three R four, ठीक है, ये हो गया। तो ये हमारी यहाँ पे इक्वेशन आती है। अब इस इक्वेशन से हमको क्या करना है कि इसमें डबल पार्ट की यह इक्वेशन हमारे पास आ जाती है, इक्वेशन नंबर वन। इसमें ये पार्ट जो है वो रियल पार्ट है, ठीक है, इसके बाद ये जो टर्म है वो इमेजिनरी है, ठीक है, इमेजिनरी, रियल इमेजिनरी, ठीक है। तो क्या करेंगे, इसमें कंपेयर करेंगे, रियल रियल पार्ट का कंपेयर कर लेते हैं, इमेजिनरी कर, कंपेयर कर लेते हैं। तो क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे लिखेंगे कंपैरिजन या कंपेयर, या लिख सकते हैं compare real parts, real parts on both side. तो रियल पार्ट्स आपके क्या जाएंगे, R one R four, R one R four equal to R two R three. तो यहां से आप यदि आर वन की वैल्यू निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं। तो आर वन की वैल्यू यहाँ से निकलेगी, यदि आपको पता नहीं है तो आपका हो जाएगा R two R three upon R four, ठीक है। अब इसके बाद हम करेंगे यहाँ पे कंपैरिजन इमेजिनरी पार्ट का। इमेजिनरी पार्ट क्या है आपका, देखें J omega L one R four and J omega C four R two R three R four. तो यहाँ पे इमेजिनरी यदि पार्ट हम कंपेयर करें, लिख सकते हैं इमेजिनरी पार्ट, ऐसे इमेजिनरी पार्ट कंपेयर करें हम तो क्या आएगा फाइनली, देखें आपका आएगा J omega L one R four equal to आएगा J omega C four R two R three and R four. तो यहाँ पे क्या क्या कटेगा आपका, कैंसिल जो हो रहा है वो हो रहा है जे ओमेगा कैंसिल हो गया, J omega J omega, R four से आर फोर हो गया। तो फाइनली आपका एल वन यानी कि Inductance जो हमको चाहिए थी उसकी वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। तो एल वन इक्वल टू हो जाएगा आपका R two R three C four finish. तो ये हमारी एल वन की वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप Inductance और यदि आर वन की वैल्यू चाहिए तो वो निकाल सकते हैं, और Capacitance निकालना है तो सी फोर इक्वल टू आपका हो जाएगा, यहाँ से Capacitance जब निकाल दें तो सी फोर इक्वल टू, अरे यार वीडियो वाले यहाँ से सी फोर इक्वल टू आपको निकालना है तो C four C four equal to क्या हो जाएगा आपका L one upon R two R three, ठीक है। तो इस तरीके से आप Capacitance एंड रेजिस्टेंस की वैल्यू निकाल सकते हैं Maxwell Inductance Capacitance के द्वारा। अब इसमें क्या रहता है कि जो Maxwell Inductance Capacitance का ब्रिज सर्किट है, इसमें यदि हम रेजिस्टेंस Inductance निकाल लिया, Capacitance निकाल लिया, इसमें Q-factor और निकलता है, तो उसको हम कैलकुलेशन करके बता दें आपको Q-factor किस तरीके से निकाला जाता है इसमें। उसके लिए ये पूरा आप लिखते हैं स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो Q-factor लिए पहले हम क्यू फैक्टर्स में निकाल लेते हैं। Q-factor इसमें होता है Q-factor, ठीक है। Q-factor का फॉर्मूला होता है Q-factor इक्वल टू होता है आपका J omega L J omega L one upon R one, या यूं कहें इसमें है only omega L one upon R one, ठीक है। तो L one and R one value put कर देंगे तो हमारा Q-factor आ जाएगा। तो चूंकि हमारे पास आर वन की वैल्यू क्या आई थी हमारे पास, आर वन इक्वल टू हमारे पास आया था R two R three R two R three upon R four, and हमारे पास एल वन क्या आया था, एल वन आया था R two R three C four, ठीक है। तो यदि हम L one and R one की वैल्यू पुट कर देते हैं तो हमारा Q-factor यहाँ पे निकल के जाता है। तो Q factor equal to omega L one की वैल्यू क्या थी, R two R three C four upon, और आर वन की वैल्यू क्या थी, आर वन की value R two R three upon R four, R four ऊपर जाएगा तो हम इसको यहाँ आर फोर लिख देख सकते हैं, R R two R three R cancel हो जाएगा तो आपका फाइनली Q-factor जो है वो निकल के जाएगा, Q factor equal to omega R four and C four, ठीक है। तो इस तरीके से आप इससे Q-factor की वैल्यू भी फाइंड आउट कर सकते हैं Maxwell inductance capacitance bridge circuit के द्वारा। तो समझ गए होंगे आप किस तरीके से आपको निकालना है। सिर्फ आपको जब ये डायग्राम याद होना चाहिए, इसमें आप चार रेजिस्टेंस निकालने लगा देंगे, चार ब्रांच में एक रेजिस्टेंस के सीरीज में एक Inductance लगा देंगे, प्लस एक Capacitance लगा देंगे रेजिस्टेंस are four के पैरेलल में, ठीक है। बाकी का सारा आपको वही है, ये डायग्राम आपको बन गया। तो फिर आप लगाएंगे इसमें at balance conditions, balance condition आपको ध्यान रखना है, Z one Z four equal to Z two Z three Z two Z three, ये कंडीशंस आपको लगाने के बाद Z one Z four value find out करेंगे, Z two Z three value find out करेंगे, इसको लिखते जाएंगे तो वहाँ से हमारा निकल जाएगा। इसके बाद इसमें इमेजिनरी पार्ट आएगा और रियल पार्ट आएगा। इमेजिनरी एंड रियल पार्ट को हम कंपेयर करेंगे तो रियल पार्ट से हमको आर वन आ जाएगा, इमेजिनरी पार्ट से हमारा Inductance आ जाएगा और Capacitance भी आप यहाँ से निकाल सकते हैं। इसके बाद इसका आप निकाल दें Q-factor, Q-factor होता है J omega L one one R one, ये वैल्यू पुट करेंगे तो आपका फाइनली सॉल्यूशन हो जाता है। ये इतना सारा डेरिवेशन या डायग्राम आप कर देंगे एग्जाम में तो आपका काफ़ी अच्छा हो जाएगा ये, और अच्छे खासे मार्क्स आपको मिल सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको Maxwell inductance capacitance bridge circuit diagram का डायग्राम कैसे बनाते हैं, प्लस इसके डेरिवेशन कैसे निकालेंगे, आर वन एल वन की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, Q-factor कैसे निकालेंगे, कैलकुलेशंस और डेरिवेशन आपको समझ में आएगा। समझ में आए, नॉलेज आपको मिले तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और आप चाहते हैं इस तरह के और अन्य वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो आप सब्सक्राइब कर लें हमारे ashok etutor YouTube channel को, साथ में दबा दें बेल आइकन। इसका बेनिफिट आपको ये मिलेगा जब भी हम इस चैनल पर नई वीडियो पब्लिश करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको आपके एंड्रॉइड मोबाइल में मिल जाएगा। मिलते हैं इसी प्रकार नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।